हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी डिश जिसे कि हिमाचली लैंग्वेज में, खासकर मंडियाली लैंग्वेज में राड लगाना बोलते हैं। राड लगाना मतलब चिकन को प्याज, लहसुन और टमाटर और मसालों के बीच में बिना पानी के पकाना। इसी डिश को आज होटल रेस्टोरेंट में नाम दिया गया है चिकन भुना मसाला या चिकन भुना फ्राई। तो आइए चिकन भुना मसाला बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है वन के जी चिकन, जिसे कि मैंने अच्छे से साफ़ करके काट लिया है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए मैंने इसमें डाला है आधा छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। अगर आपके पास चिकन मसाला नहीं है तो आप इसमें लौंग इलायची जावित्री वाला स्ट्रॉन्ग मसाला भी डाल सकते हो, बस आधे चम्मच से थोड़ा सा कम डालें। अब हमने चिकन के पीसेस को इन मसालों में अच्छे से मिला लेना है और इसे 20 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देना है। जब तक चिकन मैरिनेट होगा तब तक हमने इसका मसाला तैयार कर लेना है। मैंने लिया है एक छोटा चम्मच लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच अदरक का पेस्ट और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर की हमने मिक्सी में प्यूरी बना लेनी है और चार मैंने प्याज लिए हैं, दो बड़े और दो छोटे। इनको हमने झीरीदार काट लेना है। प्याज मैंने पतला पतला झीरीदार काट लिया है और टमाटर की प्यूरी बना ली है। टमाटर की प्यूरी ऐसी होनी चाहिए कि टमाटर के बीज नज़र नहीं आने चाहिए। अब कढ़ाई में मैंने चार बड़े चम्मच सरसों के तेल के डाल दिए हैं। आप एक बार इस रेसिपी को सरसों के तेल में बनाकर देखना, सरसों के तेल में इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब सरसों के तेल को हमने पका लेना है, धुआँ लगने देना है सरसों के तेल में। फिर हमने गैस की फ्लेम को थोड़ी देर के लिए बंद कर देना है, क्योंकि धुएंदार तेल बहुत गर्म होता है। कुछ सेकंड के लिए गैस को ऑफ करें, फिर ऑन कर दें। इसमें हमने जीरा डाल दिया है। जीरे को पूरी तरह से हमने क्रैकल होने देना है, मतलब चटकने देना है और फिर उसके बाद हमने इसमें प्याज डाल देना है। अब गैस की फ्लेम को हमने फुल पर कर देना है और प्याज को हमने ज़्यादा नहीं पकाना है, अभी हमने इसे सिर्फ हल्का ब्राउन होने तक ही पकाना है। जब प्याज हल्का ब्राउन हो जाए तब हमने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल देना है। प्याज अब हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हमने इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देना है। अदरक लहसुन के पेस्ट को हमने 15 या 20 सेकंड ही पकाना है, अभी पूरा नहीं पकाना है। बाकी अब हमने लहसुन, प्याज और अदरक को चिकन के साथ पकाना है। अब चिकन को मैरिनेट होते हुए 20 मिनट हो गए हैं।
अब हमने इसमें चिकन को डाल देना है। चिकन के पीसेस को हमने इसमें अच्छे से मिला लेना है। अभी हमने इसमें हल्दी या नमक कुछ भी नहीं डालना है। अब हमने गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देना है और चिकन को अदरक, लहसुन और प्याज के बीच में हमने 10 मिनट तक ड्राई रोस्ट करना है। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। चिकन को हमने इस तेल वाले मसाले में 10 मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लेना है। जो प्याज लहसुन हमारा अभी रोस्ट होना था, उसे भी हमने चिकन में ही रोस्ट करना है। चिकन को मैंने मीडियम आंच पे 10 मिनट तक रोस्ट कर लिया है और तेल भी सेपरेट हो चुका है। अदरक, लहसुन और प्याज भी हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हमने इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देनी है। टमाटर की प्यूरी को हमने चिकन के पीसेस में अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमने इसमें डाल देना है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर में हल्का सा तीखापन होता है, आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक। नमक हमने जब मैरिनेट किया था चिकन को तब भी डाला था, तो इसलिए इस ध्यान से डालें। अब टमाटर की प्यूरी को हमने चिकन के पीसेस में तब तक पकाना है जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। गैस की फ्लेम को हमने मीडियम टू हाई ही रखना है। अब इसे पूरी तरह से तैयार होने में हमारे सात से आठ मिनट ही लगेंगे। आधा चिकन हमारा तभी पक गया था जब हमने इसे प्याज में रोस्ट किया था। अभी मुझे इसे पकाते हुए पाँच मिनट ही हुए हैं। पाँच मिनट में हल्का हल्का ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। अभी पाँच मिनट हमने इसे और पकाना है। अब चिकन को पकाते हुए मुझे पूरे दस मिनट हो चुके हैं। तेल भी बिल्कुल सेपरेट हो चुका है और टमाटर प्याज का मसाला बहुत अच्छे टेक्सचर में आ गया है जैसा कि हमें चाहिए। अब इसे चटपटा बनाने के लिए हमने लास्ट में डाल देना है एक छोटा चम्मच चिकन मसाला। आप चाहें तो इसमें मीट मसाला भी डाल सकते हो या फिर किचन किंग मसाला भी डाल सकते हो। अगर आपके पास इन सब मसालों में से कोई भी मसाला नहीं है तो आपने लौंग, इलायची, जावित्री और दालचीनी वाला स्ट्रॉन्ग मसाला डाल देना है। और तीन चार मैंने इसमें लंबी लंबी काटी हुई हरी मिर्चें डाल दी हैं। हमारा चिकन भुना मसाला बनकर तैयार है। इस चिकन भुना मसाला में मसाले की हमारी इस तरह की अच्छे से कोटिंग हो जानी चाहिए। आप चाहें तो इसे स्नैक्स में सॉस के साथ भी ले सकते हो और चपाती के साथ भी ले सकते हो और ब्रेड के साथ भी ले सकते हो। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्लीज़ मेरी रेसिपीज़ को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.